सीकर का मायने क्या कोई शिक्षा को अब कोटा और सीकर ने तो फेल कर दी मालो kishorpura और हिंदुस्तान भर में jhalko jhunjhunu की कई सारा ब्लूटूथ वाला है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया वाला जगह नकल कर रहा है।
स्पेशली मेरा कंपटीशन क्लास वालों से कम और मेरे भाई जो है ना बड़े भाई उनसे ज़्यादा रहता था। मुझे हर बार बस मेरा एक ही वो टारगेट यह रहता था कि उन्होंने जितने परसेंटेज अचीव किए हैं ना मैं उनसे ज़्यादा अचीव करूं। कि उन्होंने हमेशा मुझे गाइड किया है कि तुम मुझसे कम नहीं रह सकता, तुझे, तुझे मुझसे ज़्यादा लाने होंगे वरना तेरी मतलब इज्जत नहीं रहेगी मेरे सामने कुछ भी।
गुरुजी ध्यान रखना, नीरज बदमाशी करे तो पीट देना।
बदमाशी इतनी ज़्यादा गुण करता जहाँ अब का बच्चा करें इतनी तो।
झूठ बोलो साची?
सच्ची बोलो।
फ्लिकी का लॉन्चिंग धमाका, फ्लिकी का एंड्रॉइड ऐप डाउनलोड करें और 30 दिन तक फ्री में पढ़ें। SSC banking, railway, RSM, SSB, RPSC के 30 से ज्यादा कंपटीशन एग्जाम्स के कोर्स।
राम राम जी, मैं खुशबू jhalko jhunjhunu पर थारो बहुत बहुत स्वागत है। आज आप आए यहाँ kishorpura गांव में, जो kishorpura गांव उदयपुरवाटी में 15 किलोमीटर की दूरी पर है। अड़े बहुत ही होनहार लड़को है। आपने jhunjhunu तो वह सैनिका की वीर की धरती मानी जा है, जो अपना युवा साथी ही jhunjhunu में काफी सारा वह फौज में जानो पसंद करी। नीरज जी ही ये airforce में को सिलेक्शन हुए है, पूरा ऑल India में तो 8वीं रैंक है और जो राजस्थान है इन फर्स्ट रैंक पर ये आया ही। जो आऊँ जो airforce ही एक्स में सिलेक्शन हुई है। जहाँ थारो आज बेटो ई मुकाम पर पूछो है तो थान कतई खुशी हो रही है?
ब-, बढ़िया खुशी हुई है एकदम से।
पहले ये पढ़ाई में कसा का या बड़-
पहले बढ़िया हो, एकदम बढ़िया हो शुरू से ही।
खुद ही पढ़ाई कर लेता या मतलब थान परेशानी थे पढ़ाता ने?
ना, आप ही पढ़ लेतो।
मतलब होमवर्क होमवर्क कर लेता क्या आपको खुद ही?
अपने आप ही कर लेतो सारो।
और जहाँ टाबर स्कूल में जान के लिए रोवा है कि मैं आज स्कूल में कौन जाऊँ, बहाना बना हुआ है, तो बहाना बुना भी बनाया कि?
ना, को नहीं बनाया बिल्कुल ही।
झूठ बोलो साची?
ना, सच्ची बोलो। हमेशा स्कूल जाता परेशान कदे कौन करियो।
जो आका पापा जी ही बकड़े ही बकड़े काम करी ही के काम करी
वह दुबई रही रहता ही बोला दिन होगा।
थे भी बताओ कि नीरज पहले वही शुरुआत में कसो के टाबर हो?
समझदार लड़को शुरू से ही।
पूरा India में 8वीं रैंक है और राजस्थान में फर्स्ट रैंक है, तो थानिया लागतो कि, कि भाई अतो पढ़ के यो अड़े पहुंच जाएगो।
शुरू से तो ये अतो कोन्या हो कि भाई ई मुकाम तक पहुंच जाएगा, अति कि भाई टाबर ठीक ठाक ही तो थोड़ी बहुत आपकी छोटी मोटी नौकरी कर लेगा, लेकिन सौ बड़ो भगवान न मैं धन्यवाद दिया कि यहाँ को दिमाग बढ़िया बनायो बच्चा के और ई घर का मायने जन्म दियो।
हम्म। थान बचपन में कितना परेशान करतो?
देखो साहब, ये हमारा बच्चा ना बिल्कुल ही अता कोन्या हा बदमाश शुरू से नहीं, बदमाशी इतनी ज्यादा गुण करता जहाँ अब का बच्चा के नहीं इतनी।
बदमाश कौन करता की?
तो मास्टरों को डर शुरू से हो और मामा जी को फूफा जी को सबको भय हो कि कोई रोला करेगो न पढ़ांगा तो।
हम्म। कसोक लाग रहे थारो पोतो आज अतो बड़ो मुकाम हासिल करियो है।
बहुत बढ़िया लाग रहा हमारा पोतो, बहुत मेरे खूब खुशी है, खूब लाग रहा बढ़िया।
मम्मी पापा भाई टाबरन डांटे तो दादी बचाया करे, वा भी हुई है के कदे?
भाभी होती तो मैं कोनी करवा देती। मम्मी पापा तो कदे डांटे भी कोन टाबरा ने मारा टाबर बदमाश भी कोनी।
कहीं कहीं से अन्य पढ़ाई करवाई?
ये प्रथम क्लास से ही होना था, जो भी काम देते थे वो पूर्ण कर लेता था। इसके पहले स्टार्टिंग में थोड़ी बोलने में थोड़ी मिस्टेक थी, लेकिन ये लिख कर हाथों हाथ बता देता था। जो बोर्ड पर लिख कर देते थे ना, उनको आधे घंटे में रिपीट करके वापस ऐसा ऐसा ही वापस हमें बता देता था। और हमें खुशी है कि मेरे दो छात्र एक साथ, एक नेवी में एक airforce में चयन हुआ है। इसमें बड़ी खुशी और अध्यापक के लिए क्या हो सकती है।
नीरज ने मेरे पास कक्षा छः में एडमिशन लिया था। इसका बड़ा भाई है, वो भी कक्षा छः में एडमिशन लिया था। उनने भी मेरे से सीनियर की और ये भी अभी जो सत्र गया है बारहवीं में दो हज़ार उन्नीस बीस में अभी इसने सीनियर की है, चौरानवे परसेंट नंबर बनाए हैं। और ये लड़का मतलब ये कहते हैं ना कि होशियार बच्चा होता है वो बदमाश होता है, वही होशियार होता है, बल्कि इसने ये प्रकट कर दिया कि होशियार ही मतलब बदमाशी होशियार नहीं होता है, बल्कि ये लड़का बहुत नेकी का, बिल्कुल बदमाशी नहीं करता था। कहते थे उसके चलन अनुसार चलता था। एक तो खुश रहता था और खुश रखता था। गाँवों के अंदर बच्चे होनहार बच्चे होते हैं, शहरों का नाम रोशन करते हैं। कभी मैं ऐसी मेहनत करूं, बच्चों से करवाऊं, स्टाफ टीम से कराऊं कि गांव का नाम भी रोशन हो, लोगों को ये पता चले कि गाँव में भी ऐसे होनहार बच्चे होते हैं और गाँव में पढ़ाई भी होती है। हैं, लोग शहरों में जाते हैं, मोटी मोटी फीस देते हैं, लेकिन यहाँ गांव में एक छोटी छोटी फीस में भी होनहार बच्चे पढ़ जाते हैं।
जी जी। हाँ।
इन्होंने ऐसा काम कर दिखाया जो लोग बच्चे डिफेंस में जाते हैं, गारंटी से पढ़ाते हैं, उन ऐसी कोचिंगों को भी डिफेंस को भी फेल करके दिखाया। इसने स्कूल की पढ़ाई से इसने फर्स्ट बार में सिलेक्शन दे दिया। एक ही बच्चा नहीं मेरे स्कूल से, दो बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। इसका, इसको ये बार बार धन्यवाद देता हूँ कि इसने पूरे राजस्थान में फर्स्ट रैंक और ऑल India में आठवीं रैंक ला करके मेरे को तो बहुत गौरवान्वित हो रहा हूँ। और इसमें दादी, इसकी दादी थी ना, वो पढ़ाई के लिए जब भी स्कूल में जाती, गुरुजी ध्यान रखना, नीरज बदमाशी करे तो पीट देना, चिंता मत करना, लेकिन दादी बहुत मोटिवेट करते थे। माँ तो देखो ऐसे बच्चों को देखती रहती थी, दादी का इसमें बहुत ज़्यादा सहयोग मानता हूँ मैं।
अच्छा।
और गुरुजन लोगों का तो ये हमेशा ही कहना मानता था। और गुरुजी लोग तो इस पे इतने मोहित रहते थे कि नीरज मेरे को कुछ पूछे। मैं तो इसको ये कहता था कि बेटा मेरी स्कूल का भी नाम रोशन करना, तेरी भी ज़िंदगी सफल हो जाएगी, मेहनत कर, ऐसी बात नहीं है। काला सिर वाला है ना, काला बाल वाले है ना, इंसान सब कुछ करता है। यही तो इन्होंने तो रॉकेट बनाई है, यही सब कुछ आकाश से पाताल से जितनी भी चीज़ें बनाई इस इंसान ने बनाई, तो, तो मन करके आत्मविश्वास के साथ पढ़।
मैं नीरज का पड़ोसी हूँ, एकदम हमारा मकान इनका एकदम आमने सामने है। मैं ये बोलता था तुम पढ़ और जो कोई समस्या है मेरे पास आ जा।
हम्म, हम्म। तो जब कोई समस्या आती तो थारकन जाता कि पूछने के लिए भाई अब बात है।
तो हाँ हाँ, उसके पहले पहले तो जाता ही था, उसके बाद तो ये मेरे से भी आगे निकल गया।
हाँ।
<laughs> तो ये अपना आप ही करने लग गया।
राम राम जी, राम राम जी। सबसे पहले तो मैं झलको टीम के जितने भी यहाँ पर संवाददाता ब्यूरो चीफ पधारे हैं उनका welcome करना चाहूँगा kishorpura गांव के अंदर। और साथ में साधुवाद देना चाहूँगा कि मारवाड़ी के अंदर पहलो चैनल है जगह की नकल पंजाब और हरियाणा में भी चल रही है।
हम्म। हम्म
कोई छोटो मोटो चैनल को मानो इनमें। Jhalko Jhunjhunu के मायने स्थिति यह है कि अभी थोड़ा दिन पहले जोधपुर के मायने पंजाब को एक चैनल लेके आयो जो एक ही नकल।
हम्म हम्म। सुरेश जी थे के काम धंधो करो हो, कई टाबरान मोटिवेट करो हो?
जक्का भी बच्चा चाहे वो आरएस बने, चाहे आईएएस बने, चाहे वो डॉक्टर बने, तो भी ने मोटिवेशन के लिए मैं एक सापो माला और एक फोटो रखा करूं और भी को सम्मान करवा के लिए भी के घर जाया करूं मैं।
हम्म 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 हम्म
ये छोटा सा गांव के मायने यो छोटो सो मकान, इका पिताजी मारसु दो क्लास पीछे एकदम गरीब, और मैं इके पीछे शायद यह बात कोई कौन बोली होगी, इको दादो हो और इको दादो मालीराम जी भजनी जिको सत्संग का माने निस्वार्थ सेवा करवा के लिए जाया करतो, यो आज भी को पुण्य है।
जी। हम्म हम्म हम्म
और इकी दादी बहुत भोली डाली, इकी माँ सीधी, और यो बच्चों बेचारो कहें की परिस्थिति का मायने दो घंटा अठे पड़तो, दो घंटा डाणी में पढ़वा के लिए जाया करतो, और मकान बना बना रखे काका का एक दूसरा घर बैठे भी एक मकान का मायने।
हम्म
और बिना कोई ससु बड़ो उदाहरण तो यो है कि आजकल बड़ी बड़ी कोचिंगा चल रही, बड़ा बड़ा पोस्टर लाग रहे हैं। यो बच्चों ये बात को सबूत है देश के मायने कि आज पूरा राजस्थान के मायने पहलो स्थान लिया बालो यो टावर नीरज बिना कोई कोचिंग के और ई गांव को नाम पूरा राजस्थान में पहुंचाया है।
हम्म हम्म।
इसु बड़ी कोई उपलब्धि हो कौन सके। इसु दूसरा बच्चा ने प्रेरणा लेनी चाहिए। मैं कह रहा हूँ कि दुबई से फोन आयो भी का खुशी को ठिकानू को नहीं प्रकाश को एक हाँ एक पिताजी एक कारखाना का मान लकड़ी का कारखाना मजदूरी करे है, एकदम गरीब परिवार थे देख रहे हो कुछ भी को नहीं, अभाव में उभर के और मुकाम तक पहुंचनो इन नहीं।
आपके पापा जी? हम्म।
ये एक मामूली परिवार की, एक गरीब परिवार की बात न थी आज पूरा देश में उजागर कर सके, छोटी बात को नहीं। मैं ताने भी धन्यवाद देना चाहूँ। खुशबू जी पूरे जिले के अंदर झलकों के माध्यम से बहुत ही अच्छे रिपोर्टर की भूमिका निभा रहे हैं आप, और आपने मनसा माता से लेके बहुत से धार्मिक स्थलों पे हम रोज़ इनके इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर देखने को मिलता है। आज हमारे इनके दर्शन लाभ हो रहे हैं, इसलिए इनका भी आभार प्रकट करना चाहते हैं।
अपने दर्शकों ने बताओ कि थे airforce नहीं क्यों सुनी?
मुझे क्या है, एक तो कंट्री की सेवा करनी थी, मेरा मेन उद्देश्य।
हम्म
सेकंड कि मैं टेक्निकल और मैकेनिकल काम में और जो मेरी इंग्लिश फिजिक्स में जो कि मेरे इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट हैं उनके प्रति ज़्यादा रुचि थी, इसलिए मैं इस तरफ बढ़ा हूँ, इसलिए मैंने airforce x group ज्वाइन की है।
थे airforce ने ज्वाइन करी है, airforce में नहीं सेलेक्ट होता तो बाद में दूसरो कौन सो मिशन हो थारो?
जी वैसे तो मैं आईआईटी प्रिपरेशन कर रहा था।
हम्म
मैं airforce में चूँकि इक्कीस साल है तो मैं बार बार ट्राई करता रहता और मुझे विश्वास था कि मैं इसमें ज़रूर सेलेक्ट होता।
airforce X भर्ती की एग्जाम कद दी?
मेरी एग्ज़ाम जो थी वो 10 अक्टूबर को थी। पच्चीस सत्ताईस सितंबर के बीच में इसके फॉर्म थे। मेरे बड़े भाई ने मुझे बताया था कि इसके फॉर्म स्टार्ट है, उनके उनका मार्गदर्शन था और उन्हीं ने मुझे बताया था कि कौन कौन सी गाइड पढ़नी है आपको, कैसे क्या प्रिपरेशन करती है। तो पंद्रह दिन के अंदर उन्होंने जो बताया था मैंने उसी की उसी का अनुसरण किया और उसी के थ्रू मैंने पंद्रह दिन की तैयारी की। पंद्रह दिन और तो मेरी वैसे सेल्फ स्टडी वैसे चालू थी, लेकिन उनके बताने के बाद मैंने कुछ एक्स्ट्रा तैयारी और की, की थी इसके बारे में, सेल्फ स्टडी घर पर ही की थी और 10 अक्टूबर को मेरी जोधपुर एग्ज़ाम थी।
फिजिकल की तैयारी कया करी और जो फिजिकल टेस्ट हो वो कया कया से हुआ है, जो अपना युवा साथी अन थोड़ा गाइड करो।
पहले तो यह कि फिजिकल टेस्ट में ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको सुबह और शाम बस फिजिकल में रनिंग है और सिटअप्स और पुशअप इनकी प्रैक्टिस करनी है। वहाँ पर और ज़्यादा फिजिकल हार्ड नहीं होता है। बस मेरे साथ जो है ना कदम ताल, दौड़, पुशअप और सिटअप ये मेन चार ही होते हैं और इनकी बढ़िया प्रिपरेशन हो जाती है अगर हम एक से दो महीने बढ़िया प्रिपरेशन अगर इनकी करें तो सुबह शाम।
ग्रेजुएशन जो अभी तक थे पढ़ाई करी है या कठियों करी है?
मैंने प्राइमरी जो अध्ययन है वो प्राइमरी अध्ययन तो मैंने यहाँ पास में ही जो सर, सरकारी स्कूल थी गवर्नमेंट बालिका स्कूल वहाँ से की थी। और उसके बाद मैं सिक्स क्लास से ट्वेल्थ तक हमारे गांव में ही थोड़े गांव से दो किलोमीटर की दूरी पर है सरस्वती स्कूल, वहाँ से मैंने अपनी ट्वेल्थ क्लियर की है। जी मेरे नाइन्टी वन पॉइंट फिफ्टी थे टेंथ में और ट्वेल्थ में नाइन्टी फोर परसेंट मैंने साइंस से अचीव किए हैं।
ट्वेल्थ में कोई कोचिंग काचिंग करी ही या कठे रह के पढ़ाई करी ही, दूसरा शहर में कोई जयपुर है, कोई दिल्ली रहे, कोई कठे रहे, कोई कठे रहे, तो थे थारी पढ़ाई कड़े करी?
जी मैंने घर पर ही पढ़ाई की है। मैं किसी नेवी airforce की किसी कोचिंग में अभी तक गया नहीं था। मैंने सोची थी कि मैं किसी कोचिंग में जाऊंगा तब जब तक कि लॉकडाउन हटेगा, लेकिन उसके बीच एग्ज़ाम थी तो मैंने बस घर पर ही तैयारी की है। और लॉकडाउन की मैं एक बार नहीं तो एक जो बड़ी बात है वो ये मानता हूँ कि घर से बाहर न निकलने के कारण मेरे घर पर अच्छी प्रिपरेशन हो गई।
लगभग कई घंटा पढ़ता?
जी मैं टाइम घंटे नहीं देखता था, मैं टॉपिक्स देखता था कि जो टॉपिक मैंने आज लिया ना वो टॉपिक कम से कम वो मैं क्लियर करूँ। जी नहीं, जब मुझे नींद आती थी तभी मैं सो सो लेता था। पाँच सात घंटे की जब भी नींद लेता था मैं, सात से आठ घंटे आराम से मैं फुलफिल एंजॉय के साथ पढ़ता हूँ, वैसे कोई डिप्रेशन या प्रेशर में आकर नहीं।
airforce में अब ज्वाइन करी है तो airforce में जान के या प्रेरणा क्यों मिली या खुद ही मतलब बचपन ही हो?
बचपन से तो मेरे अलग अलग जैसे मोटिव रहे हैं। मैंने सोचा था कि मैं किसी में जाऊँ कभी किसी में, लेकिन जैसे जैसे बड़ा होता गया तो मेरे आस पड़ोस में या मेरे जो मेरे बड़े भाई साहब हैं वो भी लगते गए हैं, उनसे भी मुझे प्रेरणा बहुत ज़्यादा प्रेरणा मिली है। यह तो सपना था ही मेरा कि मुझे किसी भी गवर्नमेंट जॉब में या फिर अच्छा पद जो है आगे जाकर हासिल करना है और इसीलिए मुझे ये जो मेरे बड़े भाई हैं, मेरे गांव वाले हैं, इन्हीं से मुझे प्रेरणा मिली है।
आज यह सफलता मुकाम कर रही है, इस सफलता के पीछे किन क्रेडिट देना चाहो हो?
स्पेशली मेरे माता पिता, गुरुजन, मेरे गांव के और जो मेरे बड़े भाई आशीष जांगिड़ है, मामा जी, फूफा जी, इनको है।
हर इंसान को सपनों है कोई भी इंसान हो थे के सपनों लेके आगे बढ़ा कि भाई यो मेरो सपनो है इनमें हासिल करना चाहूँ हूँ।
airforce airforce के थ्रू एक बहुत मतलब वो हाई रैंक तक ऑफिसर बनूँ और मैं देश की सेवा करूँ और अपने गांव का नाम सारो रोशन करूँ।
आगे के टारगेट है Jhunjhunu का युवा साथी अन थे के कहना चाहो हो कि क्या मोटिवेट करोगा?
फर्स्ट बात तो मैं यही कहूँगी हम jhunjhunu से हैं, jhunjhunu वो जिला है जिससे सबसे ज़्यादा देश में फौजी हैं, तो हम jhunjhunu के तो इसी बात पर गर्व होकर हमें सेना में तो चार चांद लगानी है, अदर जो में भी चार चांद लगानी है। हम jhunjhunu से हैं, किसी से कम नहीं है। एक रिलैक्स माइंड से डिप्रेशन में नहीं पड़ना चाहिए। मेरा एक यही मानना है कि हम एक दिन आठ घंटे न पढ़कर दो दिन पाँच पाँच घंटे पढ़ लें, वो बेटर होगा। रेगुलरिटी है ना, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रेगुलर हमें पढ़ना चाहिए। बीच में अगर हम स्टॉप कर देते हैं तो हमारी पूरी पढ़ाई है ना वो वेस्ट हो जाती है। हमें रेगुलर। सेकंड जो थिंग है जो मेरे टीचर्स ने मुझे सिखाई है वो है ईगो, कि कभी ईगो नहीं करना चाहिए। अगर ईगो कर लिया ना तो वहीं पर हम हमारा पतन जो है शुरू हो जाएगा।
जो भी युवा साथी वीडियो देख रहा हो इन ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और थे भी जो neeraj जया का लड़का ही होनहार है आओ कुछ सीखो और थे भी कुछ बनो। वीडियो है इन ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, लाइक करो, चैनल ना अभी तक Subscribe नहीं करे तो Subscribe कर लो। जय हिंद, जय jhunjhunu.